नमस्कार साथियों, मैं ब्रजमोहन और इस वक्त हूँ मैं गाजियाबाद के नंदग्राम में। बाबा साहब ने कहा है कि शिक्षा वो शेरनी का दूध है जो पिएगा वो दहाड़ेगा। ऐसा ही कुछ नज़ारा हमें इस नंदग्राम में देखने को मिल रहा है। मैं अपने कैमरा पर्सन से कहूँगा कि इन छात्रों को दिखाएं। ये छात्र यहाँ पर क्यों इकट्ठे हुए हैं और इनके हाथ में जो कागज़ हैं वो किस लिए हैं, इस सब हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन सबसे पहले हम स्टार्टिंग में वीडियो इनसे छात्रों से ही जानेंगे कि वो यहाँ पर क्यों खड़े हुए हैं। क्या नाम है बेटा आपका?
सर नमस्ते, मेरा नाम प्राची है और ये जो हमारे हाथ में एक फॉर्म है, ये ISRO ने अभी 10 मार्च से एक चैलेंज शुरू किया छोटा सा क्विज़ के माध्यम से। उसमें ये है कि ISRO जानना चाहता है, इसका नाम है यूविका। इसमें यंग साइंटिस्ट को इकट्ठा करना है पूरे देश भर में से डेढ़ सौ बच्चों को, जो जिसका काम ISRO कर रहा है। तो अभी फ़िलहाल इसका हमने सबमिटेशन हमने किया है, रजिस्ट्रेशन हम सब बच्चों का हुआ है और दस सॉरी बीस अप्रैल को इसका रिज़ल्ट आएगा, उसमें पता चलेगा कि किस किस का सिलेक्शन हुआ है।
साथ ही आपको बता दें, आपने JANHIT AWAZ पर एक वीडियो और देखा होगा चुनाव के टाइम पर, जिसमें एक युवा थे जिनका नाम आकाश था, AJAY, सॉरी AJAY था। इन्होंने NASA में, NASA के लिए भी काम किया था, उसमें सिलेक्ट भी हुए। इस विषय पर भी उनसे विस्तार से बात करेंगे इसमें, लेकिन इस वीडियो में परिचय केवल हम कराएंगे और इस वीडियो और जो दूसरा वीडियो आएगा उस NASA का क्या हुआ वो आपको सेकंड वीडियो मिलेगा, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, नीचे लिंक दे देंगे हम। तो क्या हुआ मतलब NASA में तो हम अलग से बात करेंगे ही।
सर, ISRO ने 10 मार्च 2022 को एक ऑनलाइन चैलेंज शुरू की-, शुरू किया था, जिसका नाम रखा इन्होंने युविका युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम। तो सर, युविका में जो ISRO का जो मेन पर्पस है वो ये है कि पूरे भारत से उन्हें 150 बच्चों का चयन करना है और वो बच्चे जो 150 बच्चे जो चुने जाएंगे उन बच्चों को ISRO हेडक्वार्टर में बेंगलोर में वहाँ पे साइंटिस्टों के साथ 16 मई से 28 मई तक रहने का मौका मिलेगा। उनका आना जाना खाना पीना खर्चा सब ISRO ही मैनेज करेगा और एक फार्म पे एक बच्चा और उनके एक पेरेंट्स, माता या पिता कोई भी, उनका टिकट भी ISRO ही देगा और ISRO एसी ट्रेन का टिकट दे रहा है 2 टीयर का।
चलो ठीक है, हम इस पर भी आएंगे कि इस स्टेज तक आप कैसे आए, लेकिन उससे पहले हम कुछ लड़के और हैं, स्टूडेंट हैं, उनसे परिचय ले लेते हैं। क्या नाम है बेटा?
नमस्ते सर, मेरा नाम अन्नू है और मैंने इसमें ISRO नाम के चैलेंज में हिस्सा लिया है और इसका रिज़ल्ट 20 तारीख को आएगा। मुझे
ठीक, आपका क्या नाम है?
सर नमस्ते, मेरा नाम वैष्णवी है। ISRO द्वारा आयोजित एक चैलेंज निकला था युविका नाम का, उसमें मैंने रजिस्ट्रेशन करवाया।
अब तो लोगों सब पता गया कि इसी फॉर्म जो भरा है वो सभी ने बता दिया, केवल अपना परिचय दीजिए। आपका क्या नाम है?
Welcome, my name is Rishika और मैं नंदग्राम में रहती हूँ, गाज़ियाबाद ज़िले में, और मैंने भी इस पार्टिसिपेट करा है इस कॉम्पिटिशन।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम गौतम है, मैं नंदग्राम गाजियाबाद में रहता हूँ। मैंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है।
मेरा नाम संतुष्ट है, मैंने भी इसे पार्टिसिपेट किया है।
हंसी बहुत आ रही है, क्या बात है?
ऐसी कोई बात नहीं है।
अच्छा चलो ठीक। आपका क्या नाम है?
My name is Khushi. बहुत मुझे इसमें पार्टिसिपेट करके बहुत अच्छा लग रहा है।
आपका क्या नाम?
Hello, my name is Ayush Singh और हमें एस, एस आर ओ में जाने का चैलेंज मिला है ISRO में, जिसका नाम युविका है।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम ऋषिता है, इसमें जाने में काफ़ी अच्छा लगा।
मेरा नाम श्वेता सिंह है, मुझे भी इस, इस यूवी में जाने में अच्छा लगा।
मेरा नाम तमन्ना सिद्धार्थ है और मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है कि हम आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं।
मेरा नाम तन्वी सिद्धार्थ है, यहाँ हमें इसको पार्टिसिपेट करके बहुत अच्छा लगा।
माय नेम चेतना सिद्धार्थ, हमें बहुत अच्छा लग रहा है, हमने इसमें पार्टिसिपेट करा।
माई सेल्फ खुशबू साहब, मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि मैंने इस कंपटीशन में भाग लिया।
Hello, my name is Charu और मेरे को भी बहुत खुशी है कि हमने इस ISRO में पार्टिसिपेट करा।
My name is Anjali और मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने इसमें पार्टिसिपेट किया।
आपका नाम तो हो गया, आप भी एक बार और बता दीजिए।
माई सेल्फ प्राची और मैं मैंने इसमें अभी पार्टिसिपेट किया है, रजिस्ट्रेशन कर दिया और मुझे बहुत खुशी है कि आगे एक स्टेप करने के लिए मिल रहा है।
चलिए तो अब इनसे जान लेते हैं, क्या नाम, मैं सॉरी नाम भूल जाता, AJAY <laughs> AJAY है।
AJAY.
तो AJAY जी ये बताइए, अब तक जो लड़के जैसे इन्होंने अप्लाई किया है, तो अप्लाई तो देश बहुत बड़ा है, कोई भी कर सकता है, लेकिन खास क्या है इसके लिए कोई कंपटीशन वगैरह करना पड़ा है या डायरेक्टली वैसे ही?
सर, सर ये जो था कि इसमें अप-, अप्लाई तो कोई भी कर सकता है क्योंकि ये पूरे देश के लिए था, पू-, पूरे भारत के लिए था, इसमें कोई कोई इंटरनेशनली कोई पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। तो इस जब इसमें पार्टिसिपेट करने की जब बारी आती है तो उसमें टोटल चार स्टेप आते हैं। सबसे पहले तो आपको ईमेल रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसके बाद स्टेप टू आपको एक क्विज़ खेलना होता है, ऑनलाइन ऑनलाइन क्विज़ चलता है, उसमें तीस सवाल मिलते हैं और तीस मिनट मिलते हैं सवालों का जवाब देने के लिए। तो जब जो उस क्विज़ को पार करता है फिर वो जाता है स्टेप थ्री में। स्टेप थ्री में उसको एक फार्म मिलता है, एक फार्म वो ऑनलाइन ही मिलता है, उसमें अपनी सारी डिटेल भरनी होती है, personal detail, date of birth, father's name और एड्रेस और जो भी जो भी चीज़ें होती है वो सारी उसमें भरनी होती है। उसके बाद जब वो स्टेप थ्री ख़त्म होता है तो उसमें लास्ट में ये एक ये एक ऐसा फार्म मिलता है और इसका हमें प्रिंट आउट निकालना होता है। और जब इसका प्रिंट आउट निकलवा लेते हैं तो हमने जिस स्कूल से क्लास एट्थ पास की थी उस स्कूल के प्रिंसिपल के सिग्नेचर हमें इसमें चाहिए होते हैं, जैसे मुझे यहाँ मिला हुआ है और यहाँ पर हमारे पेरेंट्स के सिग्नेचर होंगे और इधर हमारे स्टूडेंट्स के सिग्नेचर होते हैं।
तो इसमें जो क्विज़ पार कर लेता है उसी को स्टेप थ्री में जाने का मौका मिलता है। और अब जो स्टेप फोर है, स्टेप फोर में इस फार्म का फ़ोटो हम हम ऐसे इसको पकड़ के खड़े होंगे और हमारा फेस होगा, ये फार्म होगा, ऐसा एक फ़ोटो खींचेगा। और जो हमारे जो हमारी एट्थ क्लास की मार्कशीट है उसका फ़ोटो खींच के वो वेबसाइट पे अपलोड होगा और 20 अप्रैल को फाइनल होगा कि इसमें कौन सेलेक्ट हुआ और कौन सेलेक्ट नहीं हुआ।
तो कह सकते हैं ये थर्ड राउंड के लिए अभी एक तरह का टेस्ट हो गया है।
हाँ।
से फर्स्ट राउंड में मतलब रजिस्ट्रेशन, सेकंड में क्विज, उसे मिनी टेस्ट भी मान सकते हैं, तीस क्वेश्चन तीस मिनट में एक तरह का टेस्ट ही हो गया ऑनलाइन।
क्विज, हाँ हाँ हाँ, ये सर टेस्ट ही हो गया।
तो कैसा लग रहा है इतने सारे लड़के आप एक साथ में ही पढ़ते होंगे, मतलब आसपास रहते होंगे तो?
हाँ सर, सर मुझे पर्सनली तो बहुत अच्छा लग रहा है कि पहले मैंने NASA NASA के डीप स्पेस फूड चैलेंज में भी काम की, किया था एक बार। तो ISRO, जब ISRO को इस बात का पता चला था तो ISRO ने भी एक लेटर के माध्यम से मुझसे कहा था कि हम भी ऐसे प्रतियोगिता करते रहते हैं, उसका भी ध्यान रखें। तो उसी तो अब ISRO की यही बात मानते हुए अब हमने ध्यान रखा और अपने साथ इन सभी बच्चों का ध्यान रखा।
तो सवाल ये उठता है, पहले मैं आपसे बात आपके पास बाद में आएंगे, इन बच्चों से और बात कर लेते हैं। तो आप मतलब बड़े होकर क्या बनना चाहते हो?
मैं बड़े होकर डॉक्टर बनना चाहती हूँ और मुझे बहुत खुशी होगी अगर मुझे इसमें बेंगलुरु में जाने का मौका मिलेगा तो।
अच्छा, तो इस जो युवा विज्ञान कार्यक्रम, युवा विज्ञान कार्यक्रम ISRO का है, इसके बारे में जानकारी मतलब कहाँ से मिली आपको?
मेरे बड़े भैया हैं जिनका नाम AJAY है, मुझे उनसे जानकारी मिली थी, जो पहले ही एक NASA में पार्टिसिपेट कर चुके हैं। उन्हें इस चीज़ का बहुत एक्सपीरियंस है, उन्होंने मेरी मदद भी की थी।
आप क्या बनना चाहते हो?
मैं एक इंजीनियर बनना चाहता हूँ।
बनना चाहते हो। तो आपको भी मतलब इसकी जानकारी कहाँ से मिली?
मुझे AJAY भाई ने दी थी मेरे।
अच्छा, तो निश्चित तौर पर जो अभी उम्र में तो काफ़ी छोटे दिख रहे हैं AJAY जी, लेकिन उन्होंने जो मतलब एक हौसला दिखाया है और जो सोच उनकी है कि खुद तो आगे बढ़ रहे हैं, अपने आसपास के अपने मित्रों को भी आगे लेके चलना एक बहुत ही सराहनीय कदम है और हमेशा ये होना भी चाहिए। अधिकतर हम देखते हैं कि जो लोग एक किसी विशेष क्षेत्र में आगे बढ़ते हैं तो दूसरे लोग को पीछे करने की कोशिश करते हैं। तो ये बात वाकई बहुत काबिल तारीफ़ बात है कि उन्होंने इतने युवाओं को प्रेरित प्रेरित किया है और इनकी वजह से आज कम से कम चौदह पंद्रह कितने अठारह लड़कों ने अठारह बच्चों ने इसमें मतलब पार्टिसिपेट किया है।
अठारह अठारह बच्चे हैं टोटल।
तो एक अच्छी बात है, अच्छी उम्मीद है। आगे क्या करना है इनका एक सवाल और रह गया है मेरा, जो इन बच्चों से पूछेंगे। आपने जो क्विज की तैयारी की, मतलब टेस्ट दिया एक तरह से हम कह सकते हैं, तो उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए उनकी कोई तैयारी की, अगर की तो किसने कराई?
सर की थी, खुद की थी हमने।
अच्छा,
बहुत सारे क्वेश्चन हमारे नाइन्थ टेंथ से आए थे, तो इसलिए उसमें साइंस साइंस के क्वेश्चन भी थे, मैथ के भी थे एंड कुछ ग्रह व्रह के बारे में भी थे, वो सब क्वेश्चन आए थे सर।
किस किस तरह के से क्वेश्चन आए थे उसमें? हम्म, अच्छा, आपको क्या लगा जब क्विज दिया था आपने तो
क्विज़ सही गए थे, मतलब अच्छे थे क्विज़, ज़्यादा हार्ड में नहीं थे। साइंस और मैथ और जनरल नॉलेज के थे ज़्यादातर।
तो उसमें कोई सब्जेक्ट वाइज आते हैं या मतलब
नहीं, उसमें मतलब साइंस के क्वेश्चन थे और मैथ के क्वेश्चन थे, ज़्यादातर मैथ के थे। जैसे कोण वाले सवाल होते हैं वैसे नाइन्थ क्लास के क्वेश्चन आए थे उसमें, और बहुत ही ईजी लेवल के थे नाइन्थ क्लास में, जिसे हम सॉल्व कर सकते थे।
अच्छा, तो बहुत इजी लेवल के थे। लेकिन बात यह है कि जैसे अभी आपने इसमें पार्टिसिपेट किया है, तो इसकी जानकारी आपको कब से थी इस कार्यक्रम की?
इसकी जानकारी हमें हमें पहले से तो नहीं थी, ज़्यादा नहीं थी, लेकिन AJAY भाई के साथ में इन्होंने बताया था हमसे, इनकी वजह से हम थोड़ा प्रेरित हुए, इसलिए हमने फॉर्म वगैरह भरे।
हम्म, हम्म। तो साथियों, निश्चित तौर पर ये दौर सूचना का दौर है। तमाम योजनाएं सरकारों द्वारा बनाई जाती हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हमें उन योजनाओं के बारे में, उन कार्यक्रमों के बारे में पता ही नहीं रहता। तो हमें एक टेक्निकल रूप से भी सक्षम होना होगा। हमें तमाम वेबसाइट हैं, आप जिस क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनकी सूचनाओं को आदान प्रदान करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। क्योंकि अधिकतर लोग सोचते हैं कि अगर हम ये बात कोई अपने साथियों को बताएंगे तो शायद हम पीछे रह जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। ये आज AJAY ने साबित कर दिया है। और क्या कहना चाहोगे हमारे दर्शकों से?
सर सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमको जो प्रोत्साहन करने का काम होता है सर, वो हमारे टीचर्स करते हैं। वो और और टीचर वो ज़रूरी नहीं हमारे स्कूल टीचर्स ही हों, हमारे स्कूल टीचर्स भी टीचर होते हैं, हमारे पेरेंट्स भी। और हमें जैसा समाज में देखने को मिलता है कि जैसा यहाँ यहाँ हम रहते हैं तो यहाँ सभी बहुत लो मिडिल क्लास के लोग हैं, मतलब कोई इतना ज़्यादा खास नहीं है। तो ऐसे समाज से जब, जब ऐसे मोहल्ले से जब बच्चे उठ के ISRO जाते हैं तो वाकई खुशी होती है, अंदर से खुशी होती है कि हाँ मैं जा रहा हूँ, मैं अपने साथ में बाकी मेरे मैं हूँ, मेरे साथ अभी उन्नीस बच्चे और हैं, अभी अभी कुछ बच्चे मौजूद नहीं हैं। एक एक रजिस्ट्रेशन मैंने चेन्नई से भी कराया एक बच्चे का, विघ्नेश नाम है उसका, उसका भी मैंने रजिस्ट्रेशन कराया, तो मुझे वाकई बहुत खुशी होती है।
तो हमारे साथ AJAY के टीचर भी हैं जो उन्होंने लगातार इनको मार्गदर्शन दिया है, उनसे भी बात करते हैं कि इनकी जो कामयाबी है उनके पीछे क्या राज है। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विशाल मिश्रा है और मैं AJAY को कोचिंग पढ़ाता हूँ। बेसिकली क्या है, जो इनके सब्जेक्ट्स हैं, हम यहाँ पर जितने भी टीचर्स हैं उनको पढ़ाते हैं। और AJAY के साथ जो ये अभी इन्होंने किया है, पहली बात तो इन्होंने जो अभी थोड़ा समय पहले जो NASA वाला प्रोग्राम जो इसको क्लियर किया था, वो अपने आप में बहुत ही बड़ा अचीवमेंट था। और यहाँ पर यही देखा गया कि जिस हिसाब का ये क्षेत्र है, यहाँ पर चीज़ों को उतना ज़्यादा आगे नहीं बढ़ाया जाता, ना उतना मोटिवेट किया जाता है। उसमें भी अगर AJAY कुछ भी अचीव किया जिस, तो ये उसका अपना क्रेडिट है, इसमें हम या कोई उसका क्रेडिट नहीं ले सकता। और उसके बाद एक बार कहते हैं ना, किसी को एक बार मौका मिल जाता है, फिर उसके बाद अपने आप वो जगह बनाता चला जाता है। AJAY ने वही चीज़ किया और एक बार NASA वाला क्लियर करने के बाद तो फिर रुका ही नहीं। अब ये ISRO, अब चाहे वो अकेले करे चाहे उसके साथ अपना एक पूरा ग्रुप लेके जा रहा है, तो देखिए सब।
नहीं सर, ऐसा नहीं आप बोल रहे हो कि इसमें हमारा क्रेडिट नहीं है। क्रेडिट तो कहीं ना कहीं रहता है। टीचर के मार्गदर्शन एक बहुत बड़ा मार्गदर्शन, बिना टीचर के मार्गदर्शन के तो कुछ संभव है ही नहीं। आपका जो कार्य है बहुत ही, आप AJAY के भविष्य के बारे में क्या कहना चाहोगे?
देखिए AJAY का भविष्य जो है ना, देखिए वो अब क्या होता है ना, कहते हैं वो कहावत है, होनहार बाण के होत चिकने पात, ऐसा कुछ, तो वैसा वो साफ दिखने लग जाता है अपने आप ही, उसमें कोई मैं या कोई क्या कहेगा। और सबसे बड़ी बात यह कि जो बच्चा खुद ही रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ लेता है और खुद ही समझ रहा है कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, उसको सिर्फ एक डायरेक्शन देने की ज़रूरत है, चाहे वो कोई भी दे। और सबसे बड़ी बात है, इनके पेरेंट्स खुद ही अपने आप में बहुत ज़्यादा सजग हैं, हर चीज़ में उनको खुद ही बताते रहते हैं ये सब चीज़ें करनी है। फिर उसके बाद अगर इन्होंने आके हमसे कोई इन्फॉर्मेशन मांगी कि आपको अगर इसके बारे में पता है, तो हमारे पास जितना ज्ञान है हम उनको दे देते हैं, बाकी तो फिर ये अपने आप ही सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं।
जी शुक्रिया, आपने अपनी जानकारी दी। तो साथ ही यहाँ पर एक चीज़ निकल कर आई है, मार्गदर्शन। हाँ साथी, मार्गदर्शन नाम बहुत ही महत्वपूर्ण है किसी भी बच्चे की, किसी छात्र की ज़िंदगी को कामयाब बनाने में। एक बच्चे को अच्छा डायरेक्शन उसकी मंजिल तक पहुंचा सकता है, तो वहीं अगर उसको सही डायरेक्शन न मिले तो ज़िंदगी भर भटक भी सकता है। जो दर्शक देख रहे हैं, चाहे तो युवा देख रहे हो या पेरेंट्स देख रहे हो, उनके बच्चों के लिए क्या कहना चाहोगे जो आपकी हम उम्र के हैं?
सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो मेरे हम जो मेरे हम हम उम्र के हैं उनके लिए कि आप आज आजकल फ़ोन सभी के पास है, क्योंकि अब और पिछले दो सालों से जब से ऑनलाइन क्लास चली है, जब से तो हर किसी के पास, हर किसी बच्चे के पास अपना पर्सनल फ़ोन है। तो ऐसा नहीं है कि फ़ोन का इस्तेमाल गलत ही होता है। आप फ़ोन का इस्तेमाल कीजिए, आप कोई दिक्कत नहीं है। उसमें आप चेक करते रहिए कि हाँ ISRO क्या प्रोग्राम चला रहा है या NASA क्या प्रोग्राम चला रहा है, या फिर कुछ भी। ज़रूरी नहीं कि हाँ ISRO NASA ही हो, जो और भी जो हमारे देश में जो करंट अफेयर्स होते रहते हैं, जो जो भी चलता रहता है देश में, उसके बारे में भी ध्यान रखना चाहिए। जो हम अगर कोई हमसे कभी पूछ ले तो हम उसको बता सकें कि हाँ देश में ऐसा चल रहा है और हाँ ISRO में ऐसा चल रहा है और उसमें ऐसा चल रहा है, तो हमें जानकारी रखनी चाहिए। ऐसा नहीं कि हाँ हम सिर्फ अपनी ही जानकारी रखेंगे, हमें पूरे देश की जानकारी रखनी चाहिए आज।
आपका वीडियो पहले भी हमारे दर्शकों ने देखा है, आप बताइए अपनी फैमिली के बैकग्राउंड में थोड़ा सा शॉर्ट में।
यस सर। सर सर मेरे पापा एक छोटा सा डिस्पेंसरी चलाते हैं सर, यहीं तीस फुटा रोड पे।
हम्म,
सर छोटा सा क्लिनिक है पापा का और यही अपना घर है और बस सर यहीं पे रहते हैं हम। टोटल फैमिली में पांच लोग हैं सर, मैं हूँ, दो सिस्टर हैं, बाकी मम्मी पापा हैं। और बाकी फैमिली मतलब ये नहीं कि हाँ सिर्फ मम्मी पापा और हम ही हैं, ये सब फैमिली है। और उधर हमारे जो हमारे स्कूल टीचर्स है, जो हमारी क्लास है, जो हमारे स्टूडेंट्स है, वो सब हमारे फैमिली हैं।
बहुत अच्छा। चलो इन बच्चों की भी थोड़ी एक एक लाइन में बैकग्राउंड जान लेते हैं, उनके माँ बाप क्या करते हैं, क्योंकि ये बात इसलिए मैं कर रहा हूँ, करना चाहूँगा, हालांकि मुझे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि अधिकतर जो बच्चे पढ़ने जाते हैं स्कूलों में वो बहाने बहुत बनाते हैं कि हमारे पास संसाधन नहीं संसाधन नहीं है, हमारे पास अच्छी किताब नहीं है, हमारे पास अच्छा मोबाइल नहीं है, कंप्यूटर नहीं है। तो मैं कहना चाहूँगा जो इतने युवा देख रहा हूँ कि कोई भी चुनौती बड़ी नहीं है, हर चुनौती से लड़ा जा सकता है और संसाधनों के अभाव में भी आगे बढ़ा जा सकता है। तो क्या कुछ उनका बैकग्राउंड है? बेटा क्या करते हैं आपके पिताजी?
सर मेरे पापा वेल्डिंग का काम करते हैं। हाँ हाँ, जैसे गेट वगैरह बनाने होते हैं या ग्रिल वगैरह, लोहे का काम करते हैं वो।
तो सोचिए एक वेल्डिंग कराने वाले की बच्ची ISRO के लिए काम करेगी, ये कितनी अच्छी बात है। तो इन छात्रों से जो दर्शक देख रहे हैं उनको अपने बच्चों के लिए कुछ सीख लेना चाहिए, उन्हें पढ़ाई के लिए आगे प्रेरित करना चाहिए। बेटा आपके
सर मेरे फादर मार्केट का काम करते हैं।
मार्केटिंग।
मेरे फादर वाटर कंपनी में काम करते हैं।
क्या?
वाटर कंपनी।
वाटर।
मेरे पापा पेंटिंग का काम करते हैं।
मेरे पापा पाइप पाइप फिटिंग का काम करते हैं।
मेरे पापा दवाइयों का काम करते हैं।
मेरे पापा हीरो हीरो मोटर्स में काम करते हैं कंपनी।
उनका एक छोटा सा क्लिनिक है। मेरे पापा भी प्रिंटिंग का काम करते हैं।
पेंटिंग का।
मेरे पापा जी छोटी सी इलेक्ट्रिक की शॉप है, वहीं पे काम करते हैं।
मेरे पापा का छोटा सा खुद का क्लिनिक है।
मेरे पापा जी की इलेक्ट्रिसिटी की दुकान है।
मेरे पापा ट्रांसपोर्टिंग का काम करते हैं कंपनी में।
मेरे पापा एक कंपनी में ड्यूटी करते हैं।
मेरे पापा वन विभाग में काम करते हैं। वन विभाग में।
मैं AJAY की सिस्टर हूँ, तो पापा का छोटा सा क्लिनिक ही है बस।
तो देखा साथियों, इसमें से मुश्किल से सत्रह अठारह बच्चों में से एक दो की गवर्नमेंट सर्विस थी पेरेंट्स की, और बाकी के कोई पेंटिंग कर रहा है, कोई इलेक्ट्रिक का काम, कोई वेल्डिंग का काम। तो इन बच्चों से जो देश के तमाम जो छात्र हैं उन्हें सीखना चाहिए किस तरह से परिस्थितियों में लड़कर भी हम आगे बढ़ सकते हैं, और ख़ास करके तब जब AJAY जैसे मतलब मार्गदर्शन देने वाले साथी हों, क्योंकि अधिकतर ये हमें देखने को मिलता है, चाहे छोटा स्तर हो, चाहे छोटे दोस्तों की बात हो या पूरे समाज की या कम्युनिटी की बात हो, हमेशा दिमाग में यही सोच रहती है कि हम अगर दूसरे को बात बताएंगे तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ऐसा नहीं है। अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपको अपनी स्पीड आगे बढ़ाना होगा, ना कि दूसरे को पकड़े रहना होगा। दूसरे को पकड़े रहेंगे तो ना तो मंजिल तक वो पहुंच पाएगा, ना हम पहुंच पाएंगे। तो फिलहाल साथियों, आपका इन बच्चों के बारे में क्या कहना है, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर दिएगा। और आप लास्ट में कुछ कहना चाहते हो?
सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया, तो पढ़ना बहुत ज़रूरी है।
जी, शुक्रिया AJAY. आज साथियों इनका दूसरा वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इनकी जो NASA की जर्नी कैसी रही, क्या कुछ हुआ, क्योंकि आपने जो वीडियो देखा था वहाँ तक तो आपको पता है, लेकिन उसके बाद क्या हुआ आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो साथियों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप देखते रहिए JANHIT AWAZ. नमस्कार।